बढ़ते आगे जोहाँ प्रदेश में शिरू हुए समाधान शिवरों को एक महीना पूरा हो गया है टुटल न्यूस की तीन ने मंगलवार को समाधान शिवर का बारेकी सिच्वाई सा लिया शिवर में आने वाले लोगों को राहत तो मिल रही है पर सच्वाई से परदा उठाती है रिपोर्ट देखे प्रदेश के कई जिलों में लग रहे समाधान शिवरों को मंगलवार को एक महीना पूरा हो गया है पानिपत की बात करें तो यहां शिकायतों का सकसेस रेट 66 फीसद है जादा शिकायते नगर पालिका और नगर निगमों की हैं पर कोशिश यही हो रही है कि समाधान शिवरों में आ रही शिकायत करताओं को जादा से जादा रहत मिले पानिपत के समाधान शीविर को नियंत्रित कर रहे डेप्टी कमिश्टर डॉक्टर विरेंदर सिंग दाया पानिपत के समाधान शीविर को बारीकी से देखा यहां रोजाना तीन सो से चार सो तक लोग अपनी समस्याएं ला रहे हैं बहुत से लोगों की शिकायतों का मूखे पर ही निप्टारा हो रहा है पर कई ऐसे भी हैं जिनकी शिकायते बरसों पुरा नहीं है मेरी बैन की पेंशन की समस्या है जो के गल्स खाते में चली वी थी बैंक मेनेजर अमर को प्रिशान कर रहा है मैं इसलिए डीची साब के पास आया हूँ मैं पांच मेंने से परिशान हूँ डीची साब आपतो हाथ कारवाई करवा रहे हैं बैंक मेनेजर अमर को प्रिशान कर रहा है कहता है गाड़ी खराब हो जते हैं धका मारना पड़ता है अमारी समश्या वहाँ जो सीवर बने थे 2020 में वो नुक्केनू बंद पड़े हैं जो नए सीवर बने थे उसके बाद उन में ना तो कोई सुचारू रूप से पानी चाल लोया है सारे के सारे वैसे ही बंद पड़े हैं गोरतलब है कि समधान शीवर के एक महीना पूरा होने के दिन खास बात ये रही कि 2008 में तत कालीन कोंग्रेस सरकार में पानीपत के गाउं जहांबा के जिन 90 लोगों को सो सो गज के मुफ्ट प्लोट दिये गए थे आज 16 साल बाद भी उन्हें पीने का साप पानी नहीं मिला है ना बिजली की समुचित विवस्था है जरा इनकी तकलीफ सुनिये दिल को दुखाने वाली बात हमारी बहुत समस्या है कैई साल से फिर रहे हम ना पानी है ना बिजली है और ना कुछ नहीं है दो-दो किलो मेटर दूर जामें पानी लेने के लिए पानी पीते हैं ना सड़क बन रही ना कुछ बन रहा है चलिए समधान शिवरों का रिपोर्ट का सामने है पर सीख ये है कि जो लंबे वक्त से परिशान है जिनकी सुनवाई नहीं हो रही उनमें भरोसा जगाना जरूरी है सबका साथ सबका विकाज हर्याना में आज कल सो सो गज के मुफ़ प्लाटों का बहुत शोर मचा हुआ है आज पानिपत में जो समधान शिवर लगा है उसमें कुछ ऐसे लोग भी आए जिनका ये कहना था कि 2 अक्तूबर 2008 को गांधी जियनती के दिन कॉंग्रेस सरकार में सोनिया गांधी यूपे की चेहर परसंथी सोनिया गांधी ने पानिपत से 2 अक्तूबर 2008 को सो सो गज के पलोट की लौचिंग थी शुबारम किया था लेकिन आज इस समधान शिविर में ऐसे लोग भी आए जिनका ये कहना है कि पानिपत के उस जहांबा गाउने ना तो वहां आने जाने की सडके है ना सफाई है और पीने का पानी तक भी नहीं है बुर्यादी सुविदा के नाम पर जीरो है आज वो लोग भी समधान शिविर में अपनी शिकायत लेकर आए थे देखना ये है कि अब इन लोगों की बुर्यादी जरूरतों और अब मानिया धार पर इनकी समस्या का कितना समधान होता है सेवकी शीडी निवास के साथ देवेंडर कतूरिय टोटल ले उस पानी पत भी रो